सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं शरबत जूफा मुरक्कब के बारे में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे शरबत जूफा मुरक्कब किन रोगों में काम करता है और कौन सी औषधि इसमें प्रयोग की गई हैं, क्योंकि ये जो शरबत जूफा मुरक्कब है ये केवल एक औषधि का शरबत नहीं है, इसमें और भी कई औषधि इस्तेमाल की गई हैं, जैसा कि आप इस फॉर्मूले में भी देख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं। वैसे मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसमें कौन कौन सी औषधियाँ प्रयोग की गई हैं। तो चलिए मैं पहले आपको बता देता हूँ ये किन किन रोगों में काम करता है। फिर हम इसका, जैसा कि आप रेट भी देख सकते हैं, 115 रुपये इसका रेट है और ये 200 ml का पैकिंग है और इसमें एक 500 ml का पैकिंग भी उपलब्ध है। तो ये जो शरबत जूफा मुरक्कब है ये विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है मलगमी खांसी के लिए। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि सर्दी की वजह से या अन्य, जैसे हम कुछ चिकनाई खाकर या ऊपर से जैसे पानी पी लेते हैं तो इस वजह से भी हमें खांसी हो जाती है और कभी-कभी खांसी के साथ मलगम भी आने लगता है और छाती पर जो है बलगम जम जाता है, जिससे खड़खड़ से की आवाज़ इस तरीके से का वो रहता है और सर्दी की वजह से भी बलगम छाती पर जम जाता है। तो ऐसी स्थिति में इस शरबत जूफा मुरक्कब का प्रयोग किया जाता है और ये बलगमी खांसी और अन्य वैसी सूखी खांसी दोनों के लिए ही प्रयोग किया जाता है। इसके प्रयोग करने से सीने पर जो बलगम जमा हुआ है वो निकल जाता है और छाती साफ़ हो जाती है और खांसी को भी ये ठीक कर देता है। इसके साथ साथ इसका प्रयोग सर्दी जुकाम के लिए भी किया जाता है, लेकिन विशेष रूप से जो इसका प्रयोग होता है वो बलगमी खांसी के लिए ही किया जाता है। इसके अलावा ये दमे के रोगियों के लिए भी बहुत ही अच्छी औषधि है। दमे में भी इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। और इस औषधि को आप 25 ml से लेकर 50 ml तक गर्म पानी के साथ इसको आपको लेना होगा। ये इसके लेने का तरीका है। किसी भी औषधि को लेने से पहले आप नज़दीकी डॉक्टर से या किसी वैद्य से ज़रूर सलाह ले लें। हो सकता है आपकी प्रकृति अलग हो और औषधि आप पर कोई अलग प्रभाव दिखाए, तो इस वजह से आपको अपने आसपास के डॉक्टर से सलाह ले लेनी चाहिए। तो चलिए हम बताते हैं इसमें कौन-कौन सी औषधि इस्तेमाल की गई हैं। तो इसमें इस्तेमाल किया गया है अंजीर, खतमी, असलेसूस, बादियान जिसे हम अपनी भाषा में सौंफ भी बोलते हैं, और तुखम कर्पस, हंसराज, परुसिया उषान और हंसराज ये एक ही है, ये दोनों एक ही चीज़ के नाम होते हैं। जूफा, मुनक्खा, गुलकंद और शुगर। और इसमें इसको ज़्यादा लंबे समय तक ये चले तो उसके लिए इसमें सोडियम बेंजोइट मिलाया जाता है। तो ये इसका फॉर्मूला था और इस औषधियों का एक ये योग था जो कि शरबत के रूप में आपके सामने है। ये शरबत जूफा मुरक्कब की जानकारी थी।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और इस जानकारी को शेयर भी करें ताकि और भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या अगर आपको किसी भी औषधि की या जड़ी बूटी की आवश्यकता है और आपको नहीं मिल रही है तो आप हमसे संपर्क करके मंगा भी सकते हैं। आपको यह जानकारी कैसी लगी ये भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम भविष्य में भी ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए और हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।